हेलो तो भाई लोगों, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब लोग, बढ़िया हो और अपनी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर भी रहे होंगे, ठीक है। तो जो आज का वीडियो होने वाला आपके टाइपिंग से रिलेटेड होना है कि आपकी टाइपिंग कैसे इंक्रीज कर सकते हो। जो भाई लोग हैं उनमें आपको दिक्कत आ रही है टाइपिंग करने में, या फिर आपकी स्पीड इंक्रीज नहीं हो पा रही है, बीस की आ रही है, पच्चीस की आ रही है, तो आपकी उससे ऊपर नहीं जा रही है, तो उससे रिलेटेड हम बात करेंगे कि कहाँ के आपको हाथ रखना चाहिए और आपको ऐसे क्या प्रूफ है, ऐसी क्या चीज़ है जिससे आपकी टाइपिंग रुक रही है, पच्चीस से उससे ऊपर नहीं जा रही है, आपकी कैसी बढ़ सकती है, आपको हाथ कहाँ रखना चाहिए और माइंड स्ट्रेटजी क्या होती है, ठीक है। तो उसके बारे में बात करें तो देखो, आप सबसे पहले जो भाई पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, तो वो पहले उनको मैं बता दूँ, जैसे कई बार कई भाई क्या है ऐसे सोचते हैं कि यार इनके पास कुछ अचीवमेंट तो है नहीं, तो यार हम क्यों देखें इसका वीडियो। देखो तो मैं सबसे पहले बता दूँ, वीडियो इससे टाइपिंग के बारे में बताने से पहले देखो, मैं अभी सी आर पी एफ में हेड कांस्टेबल हूँ स्टील का। मैंने और टाइपिंग की मैंने लगभग चार पाँच एग्जाम दे रखी है और मैं आज तक कभी टाइपिंग में फेल भी नहीं हुआ। जैसे मैंने डी एस एस बी की दे रखी है एग्जाम टाइपिंग, और मैंने तीन बार सी एच एस एल का टाइपिंग दे रखा है, ठीक है, और मैंने सी जी एल का दे रखा है दो बार। तो मैं आज तक कभी फेल भी नहीं हुआ टाइपिंग में, तो उससे रिलेटेड बात करूँगा। और मेरी हमेशा पचास प्लस स्पीड रहती है, ठीक है। आप पहले की वीडियो में जाके देख सकते हो, शॉर्ट्स वगैरह डाले हुए हैं। तो देखो ये आपके सामने मैं बात कर लेता हूँ सबसे पहले टाइपिंग के, आपको कहाँ क्या करना चाहिए। देखो जैसे ये कीबोर्ड है आपके सामने, ठीक है, तो सब किसी के पास भी कीबोर्ड होगा, उसका एक सेम सिस्टम यही रहता है, ठीक है। तो जैसे सबसे पहले आपको कहाँ पे अंगुली रखनी चाहिए, ठीक है, जो आपकी बेसिक से भी कर रहे हैं, जो पहली बार टाइपिंग कर रहे हैं, उनके लिए भी है ये वीडियो। देखो आपको जो अंगुली है वो बोल रहे हैं कि ए एस डी एफ पे रखनी चाहिए या छोड़ के रखनी चाहिए, ठीक है, और कहाँ पे रखनी चाहिए। जैसे कीबोर्ड होता है, तो मैं बात कर लूँ, इसमें ये कीबोर्ड है, तो इस कीबोर्ड में ये आपको अंगुली ए एस डी एफ पे रखनी चाहिए और ये दूसरी वाली जे के एल एन पे, क्योंकि इसमें आप कीबोर्ड देख रहे हो, इसमें देखो आप एफ इसमें दिख रहा होगा तो ठीक है, ये एफ और एक जे, ठीक है। तो ये अंगुलियाँ इस पर उभरा उभरा सा दिख रहा होगा, जो भाई नहीं जानते हैं उनको बता दो, ये उभरा उभरा सा रहता है। तो इसका मतलब ये पहले टाइपिंग के लिए ही कीबोर्ड में पहले से सिस्टम दे रखा रहता है कि आपको जो आखिरी वाली फिंगर है वो एफ पे ही रखनी होती है, जो ये एफ है ना, क्योंकि आपको फिर जैसे ये ही चारों तरफ चलती है, इसको बोलते हैं होम रो, होम रो बोलते हैं इसको, ठीक है। जो अपनी अंगुली रहती है ये वाली होम रो, और ऊपर वाली रहती है ये ऊपर वाली अपर टैब होती है, नीचे वाली बॉटम टैब होती है, टॉप है ना। तो जैसे आपको सब कुछ इसमें बगल में रहता है, तो देखो यही आप आपने इसको बोलते हैं इंडेक्स फिंगर, तो ये इंडेक्स फिंगर आती है एफ पे, तो ये ही क्या है, जैसे ये आर पे चलती है, ये टी पे चलती है, जे पे चलती है और बी पे, ये मतलब इन चारों पे चलती है, ठीक है। और ये वाली अंगुली रहती है, जैसे ये ये रखी जाती है, इसको अपन जैसे इस हाथ को यहाँ पे रखते हैं ऐसे, ये हो गया, इसको ऐसे रखते हैं और इसको यहाँ पे रखते हैं। तो देखो अपनी पूरी कलाई है उसको मैं तो जैसे ऐसे टिका के करता हूँ, तो कई भाई ऊपर उठा के भी कर सकते हैं, तो मैं अपना सीन बता रहा हूँ। तो आपको ऐसे करना है, जैसे तो ऐसे रख लेना है, और जैसे फिर ये वाली टंग ये है एफ आर टी और इन पे सब चलती है। और जो आपका स्पेस वाला बटन है जो ये नीचे वाला ये, तो इसको ये फिंगर वाला इससे टाइप करना है आपको, ठीक है, इससे जैसे जैसे ए एस डी एफ है ना, ठीक है, और जे के लिए इससे ज़्यादा टाइप करना है फिर। और जैसे ये वाली उंगली ये क्यू पे जेड पे जाएगी, और ये वाली उंगली अपनी डब्लू और नीचे नीचे भी जाएगी, ठीक है। तो यही, और ये इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तर्जनी शायद बोलते हैं। तो यही जैसे शिफ्ट पे जाएगी, शिफ्ट पे अगर कोई कैपिटल लेटर आता है तो उसको दबा के ऐसे इसके साथ करना है, ठीक है। और हमें एल्ट का यूज़ जो शिफ्ट है, हमें शिफ्ट का यूज़ ये वाला नहीं करना होता है, देखिए हम आपको ज़्यादातर यही करना होता है इसके साथ, ठीक है, क्योंकि आप बोलते हैं। और जो बैक स्पेस होता है आपको इससे, ठीक है। और आपको कभी भी टाइपिंग करते समय, जब आप टाइपिंग कर रहे हो तो आपका जैसे पूरा फोकस है ना कीबोर्ड की तरफ नहीं होना चाहिए, जो स्क्रीन से आप देख के कर रहे हो तो सिर्फ स्क्रीन में होना चाहिए। आपको ये लेटर इतने याद हो जानी चाहिए कि हाँ आप कि बस जैसे कोई भी दिस आ गया टी एच आई से, तो आपको पता होना चाहिए कि बस मेरा हाथ टी यहाँ पे है, तो बस टी टी ऐसे नहीं कि नीचे देख रहे हो, टी यहाँ पे जा रहा है तो बस ये उंगली आप ऑटोमेटिक टी पे जानी चाहिए, टी एच आई एस, ठीक है, ऐसे दबा के आप कर सकते हो। और सेम यही प्रोसेस रहता है। आपको मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अपने कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना। जैसे अगर आप कोई पेज लेके भी कर रहे हो, ठीक है, पेज में भी, तो पेज का भी यही सीन रहना चाहिए, कीबोर्ड की नहीं। आपको इतना कंठस्थ याद होना चाहिए, हो जाना चाहिए कि जैसे आप अगर सामने कोई पेज है तो आप ये स्क्रीन है सामने की कंप्यूटर की, तो आपको पेज को यहाँ पे रख लेना होता और फिर पेज में से ऐसे देख के ऐसे करना होता है। ऐसे नहीं कि एक बार इसमें देख रहे हो, एक बार इसमें देख रहे हो, तो आपकी ऑटोमेटिकली स्पीड नीचे जाएगी जाएगी। और इसका बता दूँ, फिर ऑटोमेटिकली आपको इस पे रखना होता है, जो अगर यू पे जैसी आ गई, अपॉन आ गया है ना, तो यू पी ओ एन जाने के बाद ये ऑटोमेटिक ये वाली इंडेक्स फिंगर है, ये ऑटोमेटिक फिर जे पे आ जानी चाहिए। तो आपको वो माइंड में ये स्ट्रेटजी सेट हो जानी चाहिए कि हाँ इस पे आ गई। तो जो वर्ड आप टाइप कर रहे हो तो वो अगर जैसे कोई भी वर्ड है तो वो आपको माइंड में पहले से ही याद होना चाहिए कि हाँ टी एच एस आई आना चाहिए, तो पहले आपके माइंड में टी आ जाना चाहिए, फिर टी एच आई एस ऐसे दबा दो आप, ठीक है। तो ऐसे आपकी स्पीड धीरे धीरे एक टाइम पीक आएगी जब आपको लगेगा यार स्पीड नहीं बढ़ रही, तो जैसे आप एरर शुरुआत में होगी आपकी, लेकिन ऐसा शुरुआत में होने दो एरर होनी, पहले आपकी स्पीड तो इंक्रीज करो, उसके बाद आप एफिशिएंसी एक्यूरेसी पे ध्यान देना, ठीक है। अगर आपकी स्पीड नहीं बढ़ोगी तो एक्यूरेसी का क्या करोगे बताओ। अगर आपकी 35 प्लस वर्ड पर मिनट ही नहीं आ रही तो आपका एक्यूरेसी का करके क्या करोगे। जब आपकी 40 प्लस हो जाती है तो फिर उसके बाद आप कर सकते हो। तो ये कीबोर्ड में पूरा सीन तो यही रहता है आपको माइंड में, अपने माइंड में सेट होनी चाहिए। और देखो टाइपिंग का तो एक बता दूँ, देख सबसे बड़ा माइंड खेल होता है जो दिमाग का होता है। अगर आपका माइंड स्ट्रेटजी लेवल ठीक है तो आपकी चाहे से चालीस हो तो आप भी पास कर जाओगे। अगर आपकी माइंड होल में अगर वहाँ सेट नहीं है तो आपकी पचास होने के बाद भी बच्चे फेल हो जाते हैं। मेरा रीज़न यही है कि मैं आज तक कभी टाइपिंग में फेल नहीं हुआ, क्योंकि सब माइंड का कॉन्फिडेंस का होता है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे अपन जैसे टाइपिंग जैसे ही खुलता है माहौल, अपन हड़बड़ा जाते हैं। आपको शुरुआत में वहाँ पे धीरे धीरे करना होता है, बिल्कुल जैसे अगर कोई भी स्पेस है एक मिनट तक दो मिनट तक बिल्कुल स्लोली स्लोली करना होता है। टी एच आई एस जो भी है, दिस वगैरह या दैट वगैरह, तो उनको पूरा माइंड का अपना खेल चलता है, क्योंकि अपना माइंड हाथों का हाथ नहीं चलते, अपनी माइंड इनको संदेश देता है कि कैसे क्या करना होता है। तो जब भी, भी आप कंप्यूटर पे बैठो तो देखो आपके सीधे होने चाहिए और कई टिकाई करते हैं तो ऐसे नहीं पूरा को, कोनी का जोर इसका कलाई नहीं टेबल के टच होनी चाहिए, आप ये वाला ज़रूर रख सकते हो इस पर ऐसे टिका के, तो मैं तो ऐसे ही करता हूँ, ठीक है। या फिर आप ऐसे कई ऐसे भाई भी हैं जो ऐसे वगैरह करते हैं, तो ये चीज़ें रहती है। अगर आपकी स्पीड, अगर आप ऐसे तरीका अपनाओगे तो मैं श्योर करता हूँ गारंटी आपकी स्पीड ऑटोमेटिकली एक से दो महीने में, मैं बता रहा हूँ अगर ये चीज़ें फॉलो करोगे ना तो आपकी दो महीने में चालीस प्लस स्पीड आराम से आ सकती है। बेसिक एक्सरसाइज कर लो आराम से, एस डी एफ वाली होम रो की, फिर टॉप और बॉटम की तीनों की करके। और ये मैंने बता दिया फिंगर वाला सबसे पहले यही रहता है कि कहाँ पे रखे, तो ए एस डी एफ पे आती है और ये फिर जे के एल और ये इसको क्या बोलते हैं सेमी कोलन, तो यहाँ पे आंगली होना चाहिए। तो किसी का भी देख लेना ये उभरा हुआ रहता है, इससे ही ये उंगलियों के लिए आता है कि यहाँ पे को यहाँ पे रख के टाइप करना होता है, तो फिर ये सब इस पे आती है, इस पे वगैरह, ठीक है। तो ऐसे करने के बाद आप स्क्रीन पे देख के सामने रखो, तो आपको सिर्फ स्क्रीन पे ही देखना है, नीचे नहीं देखना है। अगर आपकी स्पीड नहीं बढ़ रही है आप फिर मेरे को बोलना, अगर आपकी स्पीड ना बढ़े तो फिर मेरे से कहना कि हाँ सर मेरा थोड़ा बहुत इम्प्रूव हुआ है। तो ये चीज़ें हैं, अगर तो दो महीने आपकी आराम से टाइपिंग आ सकती है। मैंने तो यही स्ट्रेटजी अपनाया था ना, मैंने आज तक कभी कोई प्रैक्टिस नहीं की, ना मैंने को देखो मैंने आज तक कभी इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया है। मैंने सीधा सिर्फ मैं कंप्यूटर पे पहले ऐसे ही गेम वगैरह खेलता था तो उससे मेरी टाइपिंग हुई है, और ना मैंने किसी टिप्स लिया कि कहाँ, क्यों, क्योंकि मैं पहले एग्जाम से पहले देखो मैं आज तक कैप्स लॉक का यूज़ करके मैं टाइपिंग निकाला हुआ हूँ साठ साठ की स्पीड, ठीक है। और शिफ्ट यूज़ तो मैं बाद में करने लगा था जब ये सी आर पी एफ का एग्ज़ाम दिया था उसके लिए। तो ये चीज़ें हैं, अगर आप ऐसे करोगे तो आपको कोई भी टाइपिंग में मात नहीं दे सकता। और देखो टाइपिंग तो सभी में लगभग आजकल सभी एग्ज़ाम में काम आती है आपकी टाइपिंग। तो टाइपिंग करोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है। और B S F S C M की बात कर रहा हूँ, इसमें पूरा खेल आपका टाइपिंग का ही रहने वाला है। लगभग आपका जो एग्ज़ाम और फिजिकल भी लगभग सब कर लेंगे यार। देखो ना मेन खेल रहेगा वो टाइपिंग का ही रहेगा। जो टाइपिंग निकालेगा 95% एक्यूरेसी के साथ तो वो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, आपको एरर करना ही नहीं है।
तो बैक स्पेस वगैरह, देखो बैक स्पेस का तो यूज़ करना ही नहीं है आपको। बैक स्पेस ये वाला जो होता है इसको डीएक्टिवेट करके आप टाइपिंग करो। ये तो क्योंकि सीआरपीएफ कंडक्ट कराएगी तो सीधी सी फंडा है कि उसमें बैक स्पेस नहीं आएगा। और आपको पता है सीआरपीएफ का बहुत ही तगड़ा भाई एम एस वर्ड का जैसा सॉफ्टवेयर है, तो उस पर लेगी वो। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश यही करना, सीधी रखना उंगलियों को, और फिर आपको ये फॉलो करना है। और हाथ को कैसे क्या करना है, जो कहाँ वाली जाती है ये वाली एक फिंगर ही कहाँ कहाँ चलती है। तो ये टिप्स थी मैं बता दिया आपको, आप भी ऐसे कर सकते हो, आपको कोई नहीं रोकेगा टाइपिंग के लिए। तो अगर वो जो भी भाई लोगों के जो कमेंट है टाइपिंग से रिलेटेड, अगर कोई हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उसका सोल्यूशन आपको ज़रूर दूंगा। क्योंकि मैं जितने भी देखते हो आप, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर देता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि अपना ये वाली कोई बात ही नहीं है यार, देखो ठीक है। तो टाइपिंग में आप अचीवमेंट पा सकते हो तगड़ी, आप साठ प्लस की स्पीड कर सकते हो मेरी तरह। क्योंकि मेरे मेरे को कराओगे ना कभी कभी भी आप छः महीने या आठ महीने या एक साल बाद भी, तो मैं पचास प्लस तो मेरी हमेशा ही रहती है, ऑटोमेटिक स्ट्रेटजी ऐसी बन गई है। तो बस आपको एग्ज़ाम माहौल के लिए ही प्रिपेयर होना है, वहाँ पे जाने के बाद आपका कैसा माइंड काम करता है, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने बताई, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और जो इन्फॉर्मेशन रहती है मैं आपको ज़रूर टाइपिंग से रिलेटेड या कोई भी, तो आपको ज़रूर इस पर बताता रहूँगा, ठीक है भाई लोगों।